Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे। गुड इवनिंग। और अभी शाम से मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। आज है ट्यूसडे। तो सुबह में ना बहुत सारा काम रहता है, तो फिर वो काम ख़त्म करते करते ना इतना टाइम हो जाता है। फिर दोपहर में मैं सो ही जाती हूँ, थोड़ा बहुत तो सोती हूँ। और आज तो मैंने सोया भी नहीं है आ, क्योंकि नींद ही नहीं आ रही थी। नींद आ रही थी लेकिन मैं सो नहीं पा रही थी, ऐसा हो गया था। तो फिर मैं सोची चलो अभी उठते हैं और अपना काम ख़त्म करते हैं। तो वही अभी शाम के छः बज गया है और अभी ना मैं मुझे बेडशीट चेंज करना है। बेडशीट बहुत गंदा हो गया है, मतलब ज़्यादा गंदा तो नहीं हुआ, लेकिन अभी गर्मी का मौसम है ना तो बहुत जल्दी गंदा हो जा रहा है, क्योंकि गर्मी इतना लगता है ना, पसीना निकलता है तो फिर बदबू भी आने लगता है। तो मैं वन वीक पे ना बेडशीट चेंज कर देती हूँ। तो अभी मैं दूसरा बेडशीट चेंज करूँगी, सोफ़ा कवर भी हटाऊँगी। सोफ़ा पे भी मैंने एक बेडशीट चढ़ा के रखा है तो उसको भी हटाऊँगी। और आज ना बहुत दिनों बाद मैंने ना ये वाला कुर्ता पहना है और ये कुर्ता मुझे फिट आ रहा है। थोड़ा सा फिटिंग हो रहा था, लेकिन मैंने सोचा चलो अभी पहन लिया है तो पहन ही लेते हैं, आ, फिर निकालो, फिर उसके बाद दूसरा <laughs> ड्रेस चेंज करो। कभी कभी ना कम कंटाल भी आता है। अभी भी देखा जाए ना तो मेरा पुराना जितना भी कुर्ता है ना सब मैं पहन लेती हूँ। थोड़ा बहुत कोई कोई टाइट होता है और कोई कोई तो अच्छा होता है, तो फिर वही मैं पहनती हूँ। और अभी भी <laughs> मेरा पेट इतना नहीं निकला है। अगर लोग बोलते हैं ना कि सेकंड प्रेगनेंसी में ज़्यादा पेट निकलता है, लेकिन मुझे तो लग रहा है कि नहीं, मेरा सेकंड प्रेगनेंसी में ही कम पेट निकला हुआ है। फर्स्ट प्रेगनेंसी में ज़्यादा निकला हुआ था। फर्स्ट प्रेगनेंसी में तो आ, मतलब मैं काली भी हो गई थी, बहुत ज़्यादा काली हो गई थी सच में। मैं <laughs> उस टाइम पे ना मुझे बहुत गुस्सा आता था और मैं बिल्कुल भी अपना जो होता है ना प्रेगनेंसी इंजॉय करना, फ़ोटो वोटो क्लिक करना, ये सब बिल्कुल भी मैंने नहीं कराया था, क्योंकि मैं इतनी काली दिखती थी ना, मतलब मेरा हाथ पैर पैर तो छोड़ो, मतलब चेहरा ही इतना काला हो गया था, मैं पहचान में ही नहीं आती थी कि मैं हूँ। और उसके बाद चेहरा भी मेरा एकदम गोलू मोलू सा हो गया था, एकदम गलफुल्ली टाइप का हो गई थी। <laughs> उस टाइम का मेरे पास ना फ़ोटो वोटो भी नहीं होगा, एक दो फ़ोटो होगा भी तो मेरे हस्बैंड के मोबाइल में होगा, अगर मिलेगा तो मैं ज़रूर आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो उस टाइम का ना मतलब चेहरा अलग ही हो गया था। अभी अगर देखा जाए ना तो मेरा बॉडी जैसे के तैसे है, थोड़ा सा पेट दिखता है, फेस भी मेरा चेंज नहीं हुआ है और बस मतलब हल्का फुल्का पेट वही दिखता है। और कोई कोई ड्रेस पे तो बिल्कुल भी नहीं दिखता है, अगर थोड़ा लूज पहनो ना तो उतना पता नहीं चलता है। जैसे कि मैंने मैटरनिटी गाउन मंगाया है ना तो उस पर उतना पता नहीं चलता है, एकदम हल्का फुल्का पता चलता है। तो वही मैं सोचती हूँ कि अभी मेरा चेहरा बहुत ग्लोइंग होते जा रहा है अगर पहले के अकॉर्डिंग अगर देखूँ तो। तो जब मैं प्रेग्नेंट हुई थी ना उस टाइम पे मेरे चेहरे पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स था और पिंपल्स सारे गायब हो गए हैं। तो मुझे देखकर ना अपना चेहरा बहुत अच्छा लगता है कि चलो फिर से पहले जैसा हो गया, क्योंकि मेरे चेहरे में पिंपल्स नहीं था, अचानक पिंपल्स आना शुरू हो गया। लेकिन अभी धीरे धीरे करके ना मेरा चेहरा एकदम क्लियर हो गया है, एक भी पिंपल्स नहीं है अभी चेहरे में, दाग भी नहीं है। तो अभी मैं <laughs> मुझे ना बहुत अच्छा लगता है अपना खुद का चेहरा देख के। ये सब छोटी छोटी चेंजेस हैं ना वो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है अभी अगर देखा जाए तो।
और मुझे बिल्कुल भी कभी-कभी फ़ील नहीं होता है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, कभी-कभी ऐसा लगता है कि हाँ मैं प्रेग्नेंट हूँ, क्योंकि कभी-कभी जब तबीयत थोड़ी सी ख़राब होती है ना तब लगता है कि हाँ मैं प्रेग्नेंट हूँ, नहीं तो मैं एकदम एक्टिव फ़ील करती हूँ, तो फ़ील नहीं होता है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। तो अभी घर का बहुत सारा काम कर लिया आप लोगों से बातें करते करते, और छोटी-छोटी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ हमेशा शेयर करते रहती हूँ ब्लॉग में, और थोड़ी-थोड़ी सी बातें भी करनी चाहिए, कुछ-कुछ चीज़ें शेयर भी करनी चाहिए। तो अभी यहाँ पे बहुत सारा काम मेरा हो गया, इवनिंग का इतना सारा काम बचा हुआ था ना, वो सारे करते करते ना टाइम बहुत ज़्यादा निकल जाता है सच में। और अभी मैं यहाँ पे दूध गर्म कर रही हूँ, पानी गर्म करूँगी हस्बैंड के लिए, क्योंकि हस्बैंड भी ऑफिस से आ गए थे और वो फ्रेश भी हो गए हैं, नहा धोवा के रेडी हो गए हैं, तो उनको मैंने पानी दे दिया गर्म। और अभी यहाँ पे दूध गर्म कर रही हूँ क्योंकि drishani को भी दूध देना है। और हम लोग ना लेट थोड़ा खाना खाए हुए थे तो इसके लिए भूख नहीं था, तो शाम का जो नाश्ता है ना अभी मतलब करने का मन ही नहीं था, भूख ही नहीं था, तो मैं drishani को दूध दे रही हूँ। मुझे तो कुछ खाने का मन नहीं था, तो मैं सोची चलो अभी डायरेक्ट मैं खाना ही बना लूँगी। और हस्बैंड को भी खाने का कुछ मन नहीं था, तो शाम का वैसे नाश्ता जो होता है ना मैं स्किप नहीं करती हूँ, लेकिन अभी drishani का भी पेट भरा हुआ था तो मैं सोची चलो इसको दूध दे देती हूँ, दूध देना तो ज़रूरी है। और ये दूध पीती नहीं है तो इसीलिए बहुत मुश्किल से इसको दूध पिलाना पड़ता है। तो मैंने बॉर्नवीटा वाला दूध दिया है क्योंकि नॉर्मल दूध तो पिएगी नहीं। और अभी मैं आ गई हूँ मार्केट, क्योंकि ये शाम का ड्यूटी रहता है मेरा, चाहे मन करे ना मन करे, लेकिन फिर भी ये ड्यूटी शाम वाली ना निभानी ही पड़ती है, क्योंकि अभी मेरा ड्यूटी बन गया है रेगुलर, मतलब शाम को मार्केट आना और सामान लेके जाना। तो अभी मैं वही रिलायंस में आई थी, तो वहाँ से मैं दूध ले लिया, पनीर लिया है और बनाना भी लेकर आई थी, बनाना ख़त्म हो गया था। मैंने एक बिरयानी मसाला भी लेकर आई हूँ। इस टाइम पे ना मुझे बिरयानी बहुत पसंद है। खैर बिरयानी तो मुझे पहले से ही पसंद है, तो फिर मैं सोचती हूँ कि चलो घर पे बनाऊंगी। उस दिन मैंने बनाया था लेकिन मसाला ख़त्म हो गया था, फिर जैसे तैसे जुगाड़ वाला मैंने बनाया था। और फिर से मैंने मिल्की मिस्ट का पनीर लेकर आई हूँ क्योंकि उसका टेस्ट मुझे अच्छा लगा, तो मैं सोची चलो अभी ये लेके जाती हूँ। फिर दूध मैंने लाया और नारियल पानी, और अभी बस खाना बनाने की तैयारी करेंगे। तो आज ना डिनर में बनने वाला है पालक और आलू की सब्ज़ी। तो पालक ना बहुत दिन से रखा हुआ था, मैं तो भूल ही गई थी पालक को, लेकिन हाँ मैं अच्छे तरीके से स्टोर करके रखती हूँ तो पालक ख़राब नहीं होता है। तो पाँच छः दिन हो गया था पालक को लाए हुए, तो अभी मैं वही पालक आलू की सब्ज़ी बनाऊँगी फटाफट से। मैं रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि अभी जैसे कि शाम का नाश्ता मैंने स्किप कर दिया था ना, तो डिनर मुझे जल्दी बनाना था, तो जल्दी खा के फिर सोएंगे, आराम करेंगे। यहाँ पे हस्बैंड के लिए चाय भी बना के रेडी कर दिया, उनको दे दिया, क्योंकि उनको शाम को तो चाय चाहिए रहता है। दिन में तो वो मतलब सुबह में ब्लैक टी पीते हैं और शाम में ही वो मिल्क टी लेते हैं। आजकल चाय पीना बहुत कम कर दिए हैं। तो मैंने फटाफट से खाना बनाया, रोटी और वही पालक आलू की सब्ज़ी। आज डिनर में हम लोग यही खाए हैं। और घर में बिल्कुल भी खीरा नहीं था, तो सलाद तो खाते ही खाते हैं, आदत बन गया है ना, तो फिर अच्छा नहीं लगता है।
तो अभी वैसे ही हम लोग खाए हैं थोड़ा सा अचार लेके। और यहाँ पे अभी मैं दही जमा रही हूँ, इसमें मतलब दूध जो होता है ना, गुनगुना दूध में डालती हूँ। और अभी गर्मी का दिन है ना तो बहुत जल्दी दही जम जाता है। तो गुनगुना दूध में ना एक दो चम्मच दही डाल देती हूँ, अच्छे से मिक्स कर देती हूँ, दही जम जाता है अच्छे से। और यहाँ पे हल्दी वाला दूध भी हस्बैंड के लिए बना लिया और मैं नॉर्मल दूध पीऊँगी, कभी पीती हूँ कभी नहीं पीती हूँ। और यहाँ पे मैंने छोले भी भिगो दिए हैं, कल मॉर्निंग में बन, मैं बनाऊँगी छोले की सब्ज़ी। और अभी रात हो चुकी है तो अभी मैं जा रही हूँ सोने और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट मॉर्निंग। अभी के लिए bye bye, good night, sweet dream.
Good morning everyone, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे। नेक्स्ट मॉर्निंग आप लोगों से मिल रहे हैं और आज मैं सोची थी जल्दी उठूँगी लेकिन लेट हो चुका है क्योंकि मैं लेट तक सोई रह गई। अभी मैंने ब्रश कर लिया है, दवा भी खा लिया है और अभी मैंने मटर आलू को बॉईल होने के लिए चढ़ा दिया। आज खाना बहुत ही सिंपल बनाने वाले हैं, मटर आलू का मतलब वो छोला टाइप का सब्जी बनता है वो, और फिर राइस बनेगा। आज दाल नहीं बनाऊंगी क्योंकि अभी टाइम नहीं है ज़्यादा, बस यही बनाती हूँ फटाफट से। और अभी मशीन में कपड़ा भी लगाना है क्योंकि बहुत सारा कपड़ा इकट्ठा हो गया है। बेडशीट मैं एक बार में ही धोती हूँ, मतलब दो तीन बेडशीट इकट्ठा हो जाता है, फिर उसके बाद मैं धोती हूँ क्योंकि बेडशीट धोने में ना थोड़ा टाइम लगता है। गर्म पानी में मैं धोती हूँ तो इसके लिए मशीन थोड़ा टाइम लेता है। दिखाता तो है एक घंटा, लेकिन एक घंटा से ज़्यादा लेता है, मतलब उसका टाइमिंग एक घंटे का है लेकिन मेरे हिसाब से डेढ़ घंटा लग जाता है क्योंकि सोप पे बहुत देर तक रखता है वो, आधा घंटा तो सोप पे ही रखता है वो। तो चलिए फटाफट से मशीन लगा देते हैं।
तो एक फ्रेंड ने बहुत पहले कमेंट भी किया था कि मशीन आप मतलब लगाते हो ना तो फिर शेयर करिएगा कैसे कपड़े धोते हो। तो वही मैं सोची चलो आज आप लोगों के साथ शेयर भी कर देती हूँ। और बालकनी में मशीन रखा हुआ ना इतना जल्दी गंदा हो जाता है ना, इतना डस्ट उस पर जमा हो जाता है ना, क्या बताऊँ। मैं साफ़ करते रहती हूँ और कवर तो उसका बहुत ही ज़्यादा गंदा हो गया है, तो एक दिन ना कवर भी निकाल के साफ़ करना पड़ेगा।
अभी मशीन में मैंने कपड़ा तो डाल दिया है, यहाँ यहाँ पे मैंने सर्फ भी डाल दिया है। अब इसको बंद करेंगे। मशीन बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा है, बालकनी में रखा हुआ है ना, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा डस्ट जमा हो जाता है। तो अभी मशीन को ऑन कर दिया। तो यहाँ पे मैनुअल सेलेक्ट कर लेंगे। तो सेलेक्ट करने के लिए ना ये प्रोग्राम को प्रोग्राम वाला बटन दबाना पड़ता है। तो अभी पी वन है, अभी मुझे धोना है बेडशीट, तो पी एट पे जाएंगे।
यहाँ पे देखिए एक्सप्रेस वॉश लिखा हुआ है, तो इसको दबाने से ना टाइम कम हो जाता है, फिर पानी दो बार ही लेता है। तो कपड़ा मुझे ना गर्म पानी से धोना है, तो यहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शन, आप सेलेक्ट कर सकते हैं वार्म हॉट। गर्म पानी में मुझे धोना है तो गर्म पानी से ही धोएंगे। और अभी कुछ भी नहीं दबाना है बस। और यहाँ पे ड्राई के लिए दिया है तो नॉर्मली चाहिए, नॉर्मली ही इतना ड्राई हो जाता है कि फिर उसको सुखाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। यहाँ पे सब दिया हुआ है, अगर आपको ज़्यादा एक्स्ट्रा ड्राई करना है तो भी आप बटन दबा सकते हैं, ड्राई कर सकते हैं। तो अभी मशीन देखिए ऑन हो गया है, 56 मिनट लेगा ये, लेकिन ये खुद का टाइम दिखा रहा है 56 मिनट, लेकिन ये टाइम बहुत ज़्यादा ले लेता है। तो ये मशीन चालू हो गई है, पानी यहाँ से निकलना शुरू हो गया है। ये ब्लैक टाइप का दिया है ना, तो अंदर का कुछ दिखता नहीं है और कैमरा में तो बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। तो ये मशीन मैंने लगा दिया, अभी एक बनाना खाऊंगी, उसके बाद मैं बाकी काम करूँगी। घर में झाड़ू भी लगाना, अभी तक झाड़ू नहीं लगाया है। और मटर मेरा बॉईल हो गया है।
सुबह उठते ही मैं ना पहले दरवाज़ा खोल देती हूँ, खिड़की दरवाज़ा खोलने का मेरा पहले से ही आदत है, लेकिन आज ना कपड़ा लगाना था ना, उसकी वजह से मैंने सब सारा काम छोड़ के पहले मैंने मटर आलू बॉईल होने के लिए रखा, फिर उसके बाद मैंने मशीन में कपड़ा लगाया, फिर उसके बाद बाकी का काम मैंने किया है। अभी यहाँ पे मैं बनाना खा रही हूँ।
और अभी दही को चेक करते हैं, दही जमा है कि नहीं। तो देखिए दही कितने अच्छे से जम गया है। अभी दही को ना फ्रिज में रख देंगे, ये बहुत अच्छे से सेट हो जाता है।
सो गाइज़ अभी टाइम बहुत ज़्यादा हो गया, हस्बैंड निकल गए हैं ऑफिस के लिए। और अभी यहाँ पे मैंने कपड़े भी सूखने के लिए डाल दिया। आज मैंने ही सूखने के लिए दिया है क्योंकि उनको जल्दी जाना था ऑफिस, तो जैसे तैसे मैंने सुखा दिया है। और अभी यहाँ पे मैं खाना भी खाने जा रही हूँ और आज खाने में यही है, छोला की सब्ज़ी, चावल और दही।
सो गाइस अब अभी 11:30 का टाइम हो रहा है और काफ़ी देर से ना लाइट कटी हुई थी, हालत ख़राब हो गया था। अभी तक मैं नहाई भी नहीं हूँ क्योंकि मैं वीडियो एडिट करने बैठ गई, तो एडिटिंग मेरा कंप्लीट हो गया है। अभी मेरा टेंशन ख़त्म हो गया है। आज मैंने सोचा है फ्रिज का डीप क्लीनिंग करने का, तो देखिए कर पाती हूँ या नहीं, क्योंकि अभी फिर से एक वीडियो एडिट करना है। तो दोपहर में मैं एडिटिंग का काम कंप्लीट करूँगी, फिर उसके बाद मैं आ, सोच रही हूँ क्लीन करने का। वैसे ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं, लेकिन हाँ डीप क्लीन करना है तो मुझे पूरा अच्छे से खोल के अच्छे से साफ़ करना है, क्योंकि फ्रिज बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा है। गांव से आने के बाद मैंने अच्छे से क्लीन नहीं किया था, ऐसे ही नॉर्मली पोंछ दिया था, तो इसके वजह से और भी ज़्यादा गंदा हो गया है। तो अभी तो क्लीन करना ही पड़ेगा। कपड़े मैंने सूखने के लिए डाल दिया और अभी मैंने खाना भी खा लिया है। ये ट्यूशन से आई है ना पढ़ के, तो अभी नारियल पानी पी है, अभी ये दही खा रही है क्योंकि ये दही नहीं खाई थी, है ना।
तो इसको भी मैं एक कटोरा दही देती हूँ। अभी गर्मी का दिन है ना, तो फिर ठंडी चीज़ें थोड़ा खाना भी ज़रूरी है। दही दही पेट के लिए अच्छा होता है। और जब से इसको लूज मोशन हुआ ना, तब से हम लोग भी खाना स्टार्ट कर दिए और इसको भी देना स्टार्ट कर दिए। दही हम लोग खाते थे, ऐसा नहीं कि नहीं खाते थे, लेकिन हाँ ऐसे रेगुलर नहीं खाते थे, कभी कभी खाते थे। और दही घर में हमेशा रहता भी नहीं था, मैं जमाती भी नहीं थी, लेकिन अभी रेगुलर जमाना भी स्टार्ट कर दिया है। तो अभी drishani का लूज मोशन तो ठीक हो गया है। और अभी
थोड़ा सा दही ना, थोड़ा सा दही दूध में डाल दो, फिर गरम करके फिर उसको ना फ्रिज में डाल दो, फिर आराम से जम जाता है।
हम्म हाँ, फ्रिज में दही नहीं जमता है, ठीक है, दही जमा के फ्रिज में रखा जाता है।
दही जमा के फ्रिज में रखा जाता है।
हाँ, तो आज वही खाना सिंपल सा बना हुआ था, छोले की सब्जी, लेकिन सब्जी इतनी टेस्टी बनी हुई थी ना, मैं तो दबा के खा ली हूँ। तो आज सुबह सुबह चावल खा लिया है, चावल और वही छोले की सब्जी, दही। फिर अभी पेट पूरा से फुल हो गया, फिर अभी नारियल पानी पी लिया। अभी दोपहर में मैं रोटी बनाऊंगी, नहीं तो पराठा बनाऊंगी। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आप सबको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर थोड़ा सा भी पसंद आया होगा तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नए ब्लॉग के साथ, एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.
Bye bye
Dishu bye bye बोल दो।
bye bye.